गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैंने आपके लिए important questions बनाए हैं बोर्ड एग्ज़ाम के लिए। आपको इसमें से प्रश्न ज़रूर आएंगे और आप अच्छे अंक प्राप्त करेंगे। मैंने लेसन वाइज बनाए हैं, आप लेसन वाइज मटेरियल में से भी इसके उत्तर ढूंढ सकते हैं। और थोड़े प्रश्न उनसे भी दिए गए हैं, उन्हें पैराग्राफ वाइज आप जब लेसन पढ़ते हो तो उसमें से आपको उत्तर मिल जाएगा। पहला पाठ जो है सुंदर भारत, उसमें से आपको पहला प्रश्न है, श्रीधर पाठक का कवि परिचय अपने शब्दों में लिखिए। भारत देश में खेत कैसे हैं, देश की शान बढ़ाने के लिए हम क्या कर सकते हैं। सुंदर भारत कविता का संदेश क्या है? भारत में कृषि कर्म से क्या तात्पर्य है? सुंदर भारत कविता में कवि ने भारत को स्वर्ग से तुलना की क्यों? नभ का पट कैसे दिख रहा था, उसका रंग किस तरह दिख रहा था और क्यों दिख रहा था, उसका वर्णन आपको करना है। भारत सुंदर व सुहावना लगता है, इसके कारण बताइए। भारत रंग बिरंगे फूलों का उपवन है, स्पष्ट कीजिए। रंग बिरंगे फूलों का उपवन यानी अनेक जाति और धर्म के लोग भारत में रहते हैं, उनके बारे में आपको वर्णन करना है, बगीचों के बारे में नहीं। भारत में ममता समाई हुई है, अपने शब्द में लिखिए। भारत अपने न्याय बंधुता के लिए अभिनंदनीय है, कैसे और समझाइए। भारत देश की सुंदरता का वर्णन कीजिए। पूरा सारांश आपको लिखना है, यह पांच अंक के लिए भी आ सकता है। भारत की प्रकृति निराली है, यहाँ का प्राकृतिक सौंदर्य सारी दुनिया को लुभाता है, इसे अपने शब्दों में स्पष्ट कीजिए। यह तीन प्रश्नों के लिए भी आ सकता है या तो पांच अंक के लिए भी आ सकता है। कवि ने भारत देश की तुलना स्वर्ग से क्यों की होगी, अपने शब्दों में स्पष्ट कीजिएगा। दूसरा पाठ है नेताजी का चश्मा। देशभक्त किसे कहते हैं, अपने शब्दों में स्पष्ट कीजिए। यह उन्मुखीकरण में आपको मिल जाएगा इसका उत्तर। आदर्श सेना की क्या-क्या विशेषताएं हो सकती है? प्रकृति विपदा के समय सैनिकों का क्या सहयोग होता है? आप अपना देश प्रेम कैसे प्रकट करेंगे? स्वयं प्रकाश जी का कवि परिचय अपने शब्दों में लिखिए। कवि परिचय भी पूछ सकते हैं या तो आपको साहित्यिक परिचय भी पूछ सकते हैं। आपके शहर में नगर पालिका क्या-क्या कार्य करती है, स्पष्ट कीजिए। नगर पालिका यानी म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, यह क्या-क्या कार्य करते हैं, आपको नेताजी का चश्मा पहले पैराग्राफ में इसका उत्तर है वो आपको मिल जाएगा। गांव में मुख्य रूप से क्या-क्या सुविधाएं होनी चाहिए? सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा क्यों लगाई गई होगी? हालदार साहब पान वाले की बातें सुनकर आश्चर्य क्यों हुआ होगा? हालदार साहब ने उस कस्बे के नागरिकों को क्यों सराहा होगा? सराहा यानी अप्रिशिएट करना।
कस्बे कस्बे वाले कस्बे वाले चश्मे वाले को कैप्टन क्यों कहते थे? कस्बे वाले माने टाउन वाले। चश्मे वाले को चश्मा लगाते देखकर हालदार साहब ने क्या सोचा होगा? चश्मा के बारे में पूछने पर पानवाला उदास क्यों हुआ? लेखक ने देशभक्ति भी आजकल मजाक की चीज़ होती जा रही है, ऐसा क्यों कहा होगा? मजाक की चीज़ माने यानी देशभक्ति कि, कि, किसी में भी नहीं है, इसका कारण बताया गया है उस पैराग्राफ में, आपको लेसन में मिल जाएगा इसका उत्तर। चश्मे वाले के बारे में जाने के लिए जानने के लिए हालदार साहब उत्सुक क्यों थे? हालदार साहब नेताजी की मूर्ति के सामने भावुक क्यों हो गए होंगे? चश्मे वाला सच्चे अर्थों में देशभक्त था, पाठ के आधार पर बताइए। चश्मे वाले का संक्षिप्त परिचय अपने शब्दों में लिखिए। नेताजी का चश्मा में देशभक्ति का मार्मिक प्रतिबिंब है, इस इसे अपने शब्दों में स्पष्ट कीजिएगा। हालदार और हालदार साहब और पान वाले के बीच जो बातचीत हुई है उसे संवाद के रूप में लिखिए। यह से, सेकंड पेपर में आपको पाँच अंक के लिए इस तरह के संवाद में प्रश्न पूछ सकते हैं। मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा किसने लगाया और क्यों? तीसरा पाठ एक कहानी यह भी। समाज के विकास में नारी की क्या भूमिका है? नारी को दिव्य स्वरूपिणी क्यों कहा गया होगा? किसी महान नारी द्वारा किए गए कुछ महत्वपूर्ण कार्यों का उल्लेख कीजिए। मन्नू भंडारी के बारे में अपने शब्दों में लिखिए। मन्नू भंडारी के पिताजी कैसे स्वभाव के थे? लेखिका के बचपन के समाज व आज के समाज में क्या अंतर है? आजकल के पड़ोस कल्चर के बारे में क्या क्या विचार है? आपके क्या क्या विचार है? पिताजी ने रसोई घर को भटियार खाना क्यों कहा था? लेखिका के पिताजी उन्हें बहसों में बैठने को क्यों कहा करते थे? लेखिका का साहित्यिक संबंध कैसे जुड़ा? शीला अग्रवाल से लेखिका कैसे प्रभावित हुई? मन्नू के पिताजी उनके घर से निकलने पर क्यों रोक लगाना चाहते थे? आज़ाद हिंद फौज के बारे में तुम क्या जानते हो? लेखिका पिताजी के अंदर अंतर्विरोध में रहकर जीवन बिता रही थी, कैसे? पंद्रह अगस्त को उन्नीस सौ सैंतालीस के महत्व के बारे में बताइए। एक कहानी यह भी पाठ की लेखिका के बारे में बताइए। लेखिका ने अपने बचपन के बारे में क्या कहा, लिखिएगा। वे व्यक्तित्व पर किन किन व्यक्तियों का प्रभाव पड़ा है? लेखिका के व्यक्तित्व पर किन किन व्यक्तियों का प्रभाव पड़ा और कैसे? ब्रिटिश शासन में भारतवासियों के भारतवासियों के साथ कैसा व्यवहार किया जाता था, अपने शब्दों में लिखिए। लेखिका के संघर्ष में जीवन से हमें क्या संदेश मिलता है, संघर्षमय जीवन से। नेक्स्ट, मंगल मानव और मशीन। इसमें से आपको पाँच अंक अनुच्छेद के लिए आएगा, यानी पैराग्राफ राइटिंग के लिए पाँच अंक मिलेंगे और पाँच अंक या लॉन्ग क्वेश्चंस में पूछ सकता है। मंगल ग्रह के विश्व कल्याण की भावना क्या है? मंगल ग्रह के लोग मानव के संदर्भ में क्या विचार रखते हैं? मंगल मानव और मशीन पाठ से हमें क्या सीख मिलती है? मंगल लोक नाम की सार्थकता स्पष्ट कीजिए। कवित्त पाठ। कवित्त पद्मा पद्माकर जी के बारे में आप क्या जानते हैं? अपने शब्दों में प्रकट कीजिए, अपने शब्दों में लिखिए। पद्माकर जी ने सावन के महीने के बारे में कैसे वर्णन किया है? अपने शब्दों में सिद्ध कीजिए। सावन में झूली में वह सुहावना लगता है, इस पंक्ति का क्या तात्पर्य है? आपको सारांश पढ़ोगे तो यह इसका उत्तर मिल जाएगा। कविता के संबंध में अपने विचार प्रकट कीजिएगा। हमारे जीवन में ऋतुओं का क्या महत्व है, उस पर विचार बताइए, अपने विचार बताइए। कवि ने वसंत ऋतु का वर्णन किन किन उदाहरणों से किया है और इसी ऋतु के वर्णन के उदाहरण द्वारा सिद्ध कीजिए। सावन का महीने के बारे में है, सावन को मनभावन क्यों कहा गया है, अपने शब्दों में लिखिए। सुंदर मधुर शब्द चयन में अलंकार भाषा की शोभा में चार चांद लगाते हैं। कविता के आधार पर इसकी पुष्टि कीजिएगा। कवित्त पाठ में ऋतुओं के बारे में वर्णन किया है, उनका वर्णन अपने शब्दों में लिखिए। नेक्स्ट, गोभी का फूल। केशव चंद्र वर्मा के बारे में आप क्या जानते हैं, अपने शब्दों में लिखिए। इसमें यहाँ पर आपको कवि परिचय देना है। बाबू हनुमान प्रसाद के स्वभाव पर अपने विचार बताइए। आदिकरण से क्या अभिप्राय है, यह पैराग्राफ में आपको मिल जाएगा। बाबू हनुमान प्रसाद के सब्जी बयान पर टिप्पणी कीजिए। अपना चूक चौहान वाले प्रसंग के बारे में बताइए। यह मुहावरा है, इसका अर्थ आपको क्यों, इसका मुहावरे को इस पाठ में क्यों उपयोग किया गया है, इसके बारे में आपको लिखना है। गोभी का झाबा कैसे बिखर गया था? इलाहाबाद स्टेशन जाने के बाद लेखक ने क्या किया? हद से ज़्यादा सावधानी बरतना कहाँ तक उचित है, अपने विचार व्यक्त कीजिए। बाबू हनुमान प्रसाद जैसे किसी व्यक्ति का सामना हुआ तो आप क्या करेंगे? सब्जी मंडी में कोई भी बाबू हनुमान प्रसाद को अपनी दुकान पर बुलाना नहीं चाहता था, क्यों? रेलगाड़ी में आपको किस प्रकार के अनुभव का सामना करना पड़ा, अपने शब्दों में लिखिए। मतलब आपको पर्सनल ये लिखना है आपको। हम जब ट्रेन में जाते हैं तो हमारे साथ किस तरह व्यवहार होता है सारे लिख सकते हैं आप।
लेखक की जगह आप होते तो अपने मित्र की इच्छा कैसे पूरी करते? लेखक के द्वारा लाए गए गोभी के फूल की तुलना हारे हुए उम्मीदवार से क्यों की गई? हारे हुए उम्मीदवार यानी यह मुहावरा है, इस मुहावरे का उपयोग क्यों किया गया है, इसके बारे में आपको लिखना है। गोभी के फूल में लेखक और खुली कूली के बीच हुई बातचीत को संवाद के रूप में लिखना है। ताज़ा सब्जियों से हमें होने वाले लाभ को बताइए। नेक्स्ट, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद। यहाँ पर तुलसीदास जी का कवि परिचय देना है आपको। संस्कृति से क्या आशय है? चरित्र निर्माण में संस्कृति की क्या भूमिका है? शिव धनुष को तोड़ने तोड़े जाने का कारण क्या है? परशुराम क्यों क्रोधित हुए? आपके विचार में यह क्या उचित है? क्यों क्रोधित कारण कैसे परिस्थितियों में उत्पन्न होती है, इसके बारे में आपको लिखना है। राम लक्ष्मण परशुराम संवाद पाठ में कौन सा पात्र आपको अच्छा लगा और क्यों लगा, यह भी लिखना है। धनुष को तोड़ने वाला कोई तुम्हारा दास होगा, ऐसा किसने कहा? मतलब यह पंक्ति किसने कहा और किस संदर्भ में कहा, आपको लिखना है। लक्ष्मण क्या कहकर धनुष के टूटने पर राम को दोष रहित बता रहे हैं? परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष के टूट जाने का कौन कौन से तर्क दिए? तर्क यानी कारण बताएं। क्रोध का केवल नकारात्मक ही नहीं, सकारात्मक ज्ञान नेगेटिव या पॉजिटिव पक्ष भी होते हैं। पक्ष विपक्ष में अपने विचार प्रकट कीजिएगा। हमारे जीवन में क्रोध अच्छा है या बुरा है, इस पर आपको टिप्पणी लिखना है। इस पाठ में विनय, संयम, साहस आदि गुणों का सुंदर वर्णन किया गया है। जीवन में इन गुणों का महत्व पर प्रकाश डालिए। माने इन गुणों के बारे में आपको जीवन में किस तरह से महत्व होगा, इस पर आपको लिखना है। पाठ के आधार पर राम, लक्ष्मण और परशुराम के समाधान की तुलना कर अंतर स्पष्ट कीजिए और उनके गुणों के बारे में लिखिए। राम लक्ष्मण परशुराम पाठ संवाद से आपको क्या सीख मिलती है, इस पर टिप्पणी कीजिए। यानी आपको राम से क्या सीखने को मिला, लक्ष्मण से क्या सीखने को मिला और परशुराम से क्या सीखने को मिला, इस पर आपको एक कमेंट करना है। नेक्स्ट, बड़े भाई साहब। दोनों भाइयों में आपको किस किसी किसकी भूमिका अच्छी लगी, वह उसके बारे में लिखना है। बड़े भाई साहब ने ज़िंदगी के अनुभव और एक्सपीरियंस, अनुभव यानी एक्सपीरियंस, किताबी ज्ञान में से किसे और क्यों महत्वपूर्ण कहा है, इसके बारे में आपको लिखना है। बड़े भाई साहब पाठ में लेखक ने समूची शिक्षा के किन तौर तरीकों पर व्यंग्य किया है, व्यंग्य किया है मतलब कमेंट किया है, आपके विचार प्रकट कीजिएगा। बड़े भाई साहब पाठ पाठ में आपको किसका पात्र अच्छा लगा?
बड़े भाई का अच्छा है तो क्यों क्यों अच्छा है? अगर छोटा भाई का अच्छा है तो क्यों अच्छा है? इस पर आपको टिप्पणी लिखना है। प्रेमचंद की भाषा में सजीव चित्रण मिलता है, ऐसे उदाहरण सहित सिद्ध कीजिए। नेक्स्ट, पहले ज़माने के पढ़ाई में और आ, आज के पढ़ाई में क्या अंतर है, इस पर आपको विचार प्रकट करनी चाहिए। नेक्स्ट लेसन, अन्वेषण। ईश्वर सर्वव्या सर्वव्यापी है, ऐसा कवि क्यों कहा है? सबकी प्रेरणा ईश्वर से है, इस पर अपने विचार प्रकट कीजिएगा। समाज सेवा से समाज सेवा के संबंध में आप क्या कहना चाहेंगे? राम नरेश त्रिपाठी जी के बारे में आप क्या जानते हैं, अपने शब्दों में लिखिए। कवि कुंज और वन में किसे ढूंढता है? ईश्वर दुखियों के द्वार पर क्यों रहता होगा? जग की अनिश्चितता से आप क्या समझते हैं, अपने शब्दों में लिखिए। ईश्वर प्रकृति में कहाँ कहाँ व्याप्त है? कवि ईश्वर से किस प्रकार की प्रतिभा प्रदान करने को कहता है, अपने शब्दों में लिखिए। सुख दुख में हमें कैसे रहना चाहिए, इस पर टिप्पणी कीजिए। लोग ईश्वर की खोज में जगह जगह भटकते हैं, क्यों? ईश्वर कण कण में व्याप्त है, इस संबंध में अपने विचार स्पष्ट कीजिएगा। ईश्वर की प्राप्ति के लिए समाज सेवा भी एक मार्ग है। आपकी दृष्टि से समाज सेवा कैसी होनी चाहिए? कवि ईश्वर को कुंज और वन में क्यों ढूंढता है? अनेक अवसर मिलने पर भी कवि क्यों लाभ नहीं उठा सका? हम कैसे पता लगा सकते हैं कि हमारा जीवन सही मार्ग पर अग्रसर है? दुख और विपत्ति में संयम से रहने के लिए कवि क्या प्रार्थना करता है? किरण, सुमन, पवन और आकाश में ईश्वर के किन रूपों का दर्शन किया जा सकता है? अन्वेषण पाठ का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। यह सारांश आपको पांच अंक के लिए आएगा। बच्चों से न छीने उनका हक। खेल में जीवन संघर्ष का प्रशिक्षण मिलता है कैसे? आशा निराशा खेल के दो पहलू हैं, दोनों में संतुलन बनाए रखना है। संतुलन यानी बैलेंस बनाए रखने के लिए किन गुणों की आवश्यकता होती है? अच्छे खिलाड़ी बनने के लिए किन चीज़ों की आवश्यकता होती है? बच्चों को खेल की अधिक अवसर प्रदान करने के लिए क्या उपाय किए जाने चाहिए? शहरी वातावरण के बारे में मैरी कॉम क्यों हैरान थी? देश की माताओं से मैरी कॉम की क्या अपेक्षा है? विकास के नाम पर खेल के मैदान खत्म करना, ऐसा क्यों? इस पर आप टिप्पणी लिख सकते हैं। बड़े बड़े मॉल्स बनाना, औद्योगिक क्षेत्र बनाना ठीक नहीं है, इस पर टिप्पणी कीजिएगा। हर बच्चे को खेलने का अधिकार है, इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? बच्चे पाठशाला में पढ़ने के साथ साथ खुले वातावरण में खेलना पसंद करते हैं, क्यों? इस पर अपने विचार प्रकट कीजिए।
मेरी कॉम कौन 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 उनके बारे में बताइए। मेरी कॉम के बारे में बताइए। मेरी कॉम भारतीय ओलंपिक खिलाड़ियों के बारे में क्या कह रही है? मेरी कॉम सरकार से क्या अपेक्षा करती है? बचपन का तो नाम ही होता है छल और उछलना कूदना, धमक चौड़ी करना, इस पर टिप्पणी कीजिए। महानगरों में बच्चों को बच्चों के खेलने की जगह निरंतर सिकुड़ती जा रही है, इसके मुख्य कारण क्या है? देश की माताओं को किसके लिए अपनी आवाज़ बुलंद करनी चाहिए? विचार प्रकट कीजिए। विकसित देशों की तुलना में भारत में खेलों का भविष्य कैसा है? अपने विचार स्पष्ट कीजिए। बच्चों के जीवन में खेलों का महत्वपूर्ण स्थान है, इस पर एक सारगर्भित निबंध लिखिए। यह पांच अंकों के लिए आपको पूछ सकता है। शहरी जीवन और गांव के जीवन में क्या अंतर है? अपने शब्दों में लिखिए। नेक्स्ट, बाल अदालत। इस पाठ से आपको प्रकृति के बारे में नारे भी पूछ सकते हैं या पोस्टर भी पूछ सकते हैं या तो इस पर निबंध भी पूछ सकते हैं। मनुष्य प्रकार प्रकार की प्रकृति पर अच्छी आश्रित है, किस प्रकार की प्रकृति पर आश्रित है? मौसम चक्र में परिवर्तन के प्रमुख कारण कौन से हैं? जंगलों के काटे जाने के दुष्परिणाम क्या हो सकते हैं? घीसाराम पर क्या आरोप लगाया गया है? पर्यावरण को हानि कैसे हो रही है? पर्यावरण की रक्षा के प्रति हमारा क्या दायित्व है? घोड़ा घास से दोस्ती करेगा तो खाएगा क्या? यह मुहावरा है। इस मुहावरे का उपयोग पाठ में क्यों, किस संदर्भ में किया गया, इसके बारे में आपको लिखना है। बाल अदालत पाठ में इस मुहावरे का उपयोग क्यों हुआ होगा? किरोड़ीमल पर क्या आरोप लगाया गया है और क्यों? ग्रामवासियों पर धुआं क्या दुष्प्रभाव डाल रहा है? घीसाराम स्वयं को दोषी क्यों नहीं समझ समझता था? न्यायाधीश ने घीसाराम को क्या सजा दी? बाल अदालत एकांकी के द्वारा आपको क्या शिक्षा मिलती है? कानून हवा या पानी पर नहीं, मनुष्य पर लागू होता है। इस वाक्य से क्या अर्थ होगा? अपने शब्दों में लिखिए। यह आपको यह वाक्य किस पर, किसने किससे कहा, यह लिखना है आपको। प्रदूषण रोकने का उपयोग उपाय बताइए। जल स्रोतों के संरक्षण का महत्व बताइए। बाल अदालत एकांकी के मुख्य अंश अपने शब्दों में लिखिए। पेड़ों की अंधाधुंध कटाई, अंधाधुंध मतलब बिना सोचे समझे कटाई के क्या कारण हो सकते हैं, अपने शब्दों में लिखिए। राष्ट्रीय उद्यानों तथा अब उभया अभयारण्यों का महत्व स्पष्ट कीजिए। पर्यावरण प्रदूषण पर एक भाषण लेख तैयार कीजिए। भाषण लेख यानी स्पीच, या पर्यावरण प्रदूषण पर आपको स्पीच पूछ सकते हैं, पोस्टर या नारे या निबंध, किस तरह का प्रश्न भी पूछ सकता है। गुड़ियों का त्योहार। लेखक ने वेंकोजी एंड सन्स कंपनी से कुछ गुड़ियों के नमूने भिजवाने के लिए क्यों लिखा होगा? संक्रांति त्योहार में गुड़ियों का क्या महत्व है?
वेंकोजी एंड सन्स कंपनी के मालिक का पत्र पढ़ने के पश्चात लेखक की क्या प्रतिक्रिया रही होगी, अपने शब्दों में लिखिए। नेक्स्ट लेसन कन्यादान। ऋतुराज के बारे में आप क्या जानते हैं, अपने शब्दों में लिखिए। कन्यादान के अलावा और कौन-कौन से दान होते हैं, उनके बारे में आपको लिखना है। कन्यादान शब्द के सा, साथ सार्थक कथा के बारे सार्थकता के बारे में बताइए। कन्यादान के समय माँ को लड़की के लड़की को अंतिम पूंजी क्यों लगी होगी? अंतिम पूंजी यानी धन, आखिरी धन। पाठिका का वह धुंधेले प्रकाश की इस पंक्ति से क्या तात्पर्य है? कन्यादान पाठ के आधार पर अपने शब्दों में लिखिए। सुख दुख के समय हमारा व्यवहार कैसा होना चाहिए? स्त्रियों में हम आत्मसम्मान की भावना कैसे जगा सकते हैं? कन्यादान कविता की रचना के पीछे कवि का मुख्य उद्देश्य क्या हो सकता है, बताइए। माँ ने ऐसा क्यों कहा होगा कि लड़की होना पर लड़की जैसे दिखाई मत देना। लड़की जैन कोमल, कोमल की तरह रहना, परंतु कोमल की तरह अंदर से कोमल नहीं होनी चाहिए। इस तरह का भाव आपको लिखना है। आज महिलाएं घर और बाहर की जिम्मेदारी बाखूबी निभा रही है। घर और समाज के विकास में महिलाओं का महत्वपूर्ण योगदान है। इस पर अपने विचार लिखिए। दहेज समाज की एक कुरीति है, इससे निर्मूलन पर एक लेख लिखिए। माँ को अपनी बेटी अंतिम पूंजी लग रही थी, इस वाक्य के आधार पर बताइए कि परिवार में बेटी का क्या महत्व है। आग रोटियां सेकने के लिए है, लिए है, जलने के लिए नहीं। यह एक मुहावरा है। यह मुहावरा इस पद्यांश में क्यों उपयोग किया गया है, आपको लिखना है। नेक्स्ट लेसन साय। अज्जू के बारे में घर से लिखे गए पत्र में क्या क्या बताया गया? अज्जू के पिता के मित्र का स्वभाव कैसा था? अज्जू अपने पिता से क्यों मिलना चाहता था? अज्जू के विचारों पर अपने अभिप्राय बताइए। साय कहानी के द्वारा हिमांशु जोशी क्या बताना चाहते हैं? सच्चा मित्र कौन होता है? साय पाठ के आधार पर अपने शब्दों में लिखिए। साय पाठ से हमें क्या शिक्षा मिलती है, अपने शब्दों में लिखिए। बाट की पहचान। नेक्स्ट लेसन बाट की पहचान। इसमें आपको करिए कवि परिचय हम हरिवंश राय बच्चन जी के बारे में पूछेगा और सृष्टि के कण कण में किस क्या अस्तित्व है, मार्गदर्शन या परिश्रम के द्वारा सफलता मिलती है, इस पर अपने विचार व्यक्त कीजिए। अपने सपनों को साकार करने के लिए आप कौन-कौन से प्रयास करेंगे? छोड़ो पैरों की निशानी से क्या अभिप्राय है? बाट की पहचान के आधारित पर आपको विचार प्रकट करनी है। बाट की पहचान क्या यह शीर्षक उचित है और क्यों? शीर्षक यानी टाइटल, लेसन का टाइटल। कवि के अनुसार यात्रा कब सरल होती है? हमें किन बातों पर समय बर्बाद नहीं करना चाहिए? कवि ने स्वप्न किसे कहा है? स्वप्नों का नयनों के लिए सिलाई में आना और हृदय में आना, इस तरह कवि का क्या अभिप्राय था? सपनों को साकार करने वाले तत्व कौन से हैं? असफलता यह सिद्ध करती है कि कार्य को पूर्ण रूप से नहीं किया गया। इस विषय पर अपने विचार प्रकट कीजिए।
कवि के अनुसार वह कौन होंगे जो जीवन रूपी राह पर अपने पैरों के निशान छोड़ जाते हैं? असमंजस में पड़ना हमारे लिए किस प्रकार अवरोधक सिद्ध हो सकता है? अपने शब्दों में लिखिए। आशावान रहने पर निराशा हमें छू नहीं सकती। इस प्रेरणा स्रोत को अपने जीवन में आप कैसे बनाए रख सकते हैं? अपने शब्दों में लिखिए। कविता की पंक्तियों के आधार पर दृढ़ इच्छा पर प्रकाश डालिए। आत्मविश्वास और पुरुषार्थ व्यक्तित्व निर्माण को वे किस प्रकार प्रभावित करते हैं? अपने विचार लिखिए। सफलता की चुनौतियाँ। नेक्स्ट लेसन, सफलता की चुनौतियाँ। विशेष आवश्यकता वाले मुसीबतों से कैसे पार करते हैं, यानी हैंडीकैप्ड, विशेष आवश्यकता वाले यानी हैंडीकैप्ड। हमें किन किन विषयों में विशेष आवश्यकता वालों की सहायता करनी चाहिए? विशेष आवश्यकता वाले को सहानुभूति की नहीं बल्कि प्रोत्साहन की आवश्यकता होती है, क्यों? अपने शब्दों में बताइए, दृष्टिहीन लोग अपने काम स्वयं कैसे कर लेते हैं? प्रीति मूंगा के स्कूली जीवन के बारे में बताएं। विशेष आवश्यकता वाले चुनौतियों को कैसे महसूस करते हैं? दृष्टिहीन लोगों को किन किन क्षेत्रों में अधिक रुचि रहती है? अपने शब्दों में लिखिए। हेलेन केलर कौन कौन है, उनके बारे में बताइए। अनपढ़ दृष्टिहीन लोगों की आजीविका कैसे चलती है? दृष्टिहीन लोगों के लिए चुनौतियां कौन सी सुविधाएं उपलब्ध करानी चाहिए? विशेष आवश्यकता वाले आजकल किन किन क्षेत्रों में आग आगे बढ़ रहे हैं? किसी को कम नहीं आंकना चाहिए, क्यों? अपने शब्दों में लिखिए। दृष्टिहीन बनने के क्या क्या कारण हो सकते हैं? कौन सा व्यक्ति अपने जीवन में सफल कहलाने का अधिकारी बनता है? समावेशी शिक्षा से आपका क्या अभिप्राय है? विशेष आवश्यकता वालों को स्वयं आगे बढ़ने दो, उनके पास असीम शक्तियां हैं। अपने शब्दों में लिखिए। नेक्स्ट पार्ट जो है, गजनंदन लाल पहाड़ चढ़े। गजनंदन लाल ने गोमुखी के सैर के लिए प्रिंसिपल से अनुमति कैसे ली? स्वामी जी के द्वारा गजनंदन लाल का राशन दुगना करने का कारण क्या है? गजनंदन लाल पहाड़ चढ़े कहानी में आए हास्य प्रसंगों के प्र, बारे में अपने मनपसंद प्रसंग की व्याख्या कीजिए। गजनंदन लाल पहाड़ चढ़े कहानी की भाषा शैली पर अपने विचार बताइए। आपके दौरान की गई किसी यात्रा के बारे में अपने शब्दों में वर्णन कीजिए। तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आप ये सारे प्रश्न पढ़िएगा। डैम श्योर आपको एनुअल एग्ज़ाम में इसमें से प्रश्न आएंगे और आप कैसे भी टेन जी पी ए ला सकते हैं। All the best for your annual exams. अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और कुछ डाउट्स है तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट छोड़िएगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद। Thank you.